वेलकम टू जीरो से जिनेश तक इस क्विज टेस्ट में आपसे पुछूंगा दस सवाल और उसका जबाब भी बताऊंगा तो चलिए शुरू करते हैं पहला सवाल है आधुनिक देवनागरी लिपी का प्राचीन रूप क्या है इसके लिए अफसेंस दिये गए हैं आपको आंसर सोचने के लिए मिलिंग पात से किन के समय ज्यादा समय चाहिए तो अब वीडियो को पॉस कर सकते हैं तो आंसर सोचने के लिए समय स्टाट होता है अब राइट आंसर है आफसन नंबर सी पाली सवाल नंबर टू कॉल्प सूत्र की राचना किसने की राइट आंसर है आफसन नंबर डी भद्र बाहू ने सवाल नंबर तीन समाजिक समयिंदा नामक पुष्तक किसने लिखी है राइट आंसर है आफसन नंबर ए रूसों ने सवाल नंबर फोर मगद के राजा अजास सत्रू का सदेव किस गनराज्य के साथ यूद रहा राइट आंसर है आफसन नंबर ए बैसाली सवाल नंबर पाच जेलम नदी के किनारे परसीद विस्तता का यूद कीन के बीच लारा गया था राइट आंसर है आफसन नंबर सी पोरस और सिकंदर के बीच सवाल नंबर छे शिकंदर के हमले के समय उत्तर भारत पर निम्न राजवन्सों में से किस राजवन्स का सासन था राइट आंसर है आफसन नंबर ए नंद वन्स सवाल नंबर साथ दोस्तों आपके फोन के इंटरफेस ऐसा दिख रहा होगा आप देख रहे है जीरो सजिनेस तक इसके जश्ट बगल में सब्सक्राइब बटम है यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये त आप जेनरल कॉंपर्टिशन की तैयारी करते हैं तो धन्याबाद सवाल नंबर साथ हाडिक्स हाइज सवाल को एक वर फिट से समझ लिजिए हाडिक्स कीस परकार का डिवाइस है यही सवाल है आपका आपको राइट आंसर सलेक्ट करना है समय स्टार्ट होता है अब राइट आंसर है आपसन नंबर सी सेकेंडरी मिमोरी हाडिक्स क्या है तो एक सेकेंडरी मिमोरी है ओके सवाल नंबर आठ भारतिये भासा के पहले सर्च इंजन का नाम क्या था राइट आंसर है आपसन नमबर बी तलास सवाल नमबर नौ पर्थम लोग पिरिये मीनी कम्प्यूटर का नाम बताईए राइट आंसर है आपसन नमबर बी पी जिरो एट ओके पी डी पी एट सवाल नमबर टेन सी डेक किया स्थापन कब हुई थी राइट आंसर है आपसन नमबर ए सन उन्नी सो अठासी में क्वेश्चन फोर यू गंधार काला साइली यों संसलेशन है भारतिये तथा यूनानी काला का भारतिये तथा फार्सी काला का राइट आंसर आपको कॉमेंट बक्स में कॉमेंट करके बताना है आप लिखेंगे क्यू फोर यू और उसका राइट आंसर वीडियो पसंद आया तो आप भी लाइक करतीजिए और दोस्तों और भी वीडियो आप देख सकते हैं यहां आई बटम पे किलिक करके 25-25 के जो सिरीज चलता है उसे आप जरूर देख लिया किजिए इन फ्यूचर में बहुत काम आएगा वे उस सिरीज में मिसलेनियस प्रस्ण होते हैं जो आपके आगामी एक्जाम के लिए बहुत अच्छा साबित होता है वहां से डाइरेक्ट प्रस्ण पूछे जाते हैं धन्याबाद बंदे मातरम